देखिये भक्ती, भक्ती का सरलसा मतलब है बिना शर्ट का प्रेम हम भगवान को एक वस्तू के रूप में इसलिए स्थापित करते हैं ताकि आप प्रेम करने की प्रक्रिया में उलज करना रह जाएं ऐसा नहीं है कि आपके बगल में बैठे व्यक्ति से प्रेम करना किसी भी तरह भगवान से प्रेम करने से कम है पर आपकी समस्या ये है कि अगर आप आपके बगल के व्यक्ति से प्रेम करना शुरू कर देते हैं तो आप उस व्यक्ति के साथ हर तरह की उलजनों में पढ़ना शुरू हो जाते हैं इसलिए भक्ति योग ने अपनी भक्ति का फोकस किसी दूसरी चीज़ पर किया है, ताकि आप उलजे नहीं। तो भक्ति चाहे आपके आसपास के लोगों के लिए हो, आपके चारों और के संसार के लिए हो, या आपके आसपास एक व्यक्ति के लिए हो, या आपके गुरु के लिए या आपके भगवान के लिए हो, ये बिंदु नहीं है, भक्ति की वस्तू महत्वपूर्ण नहीं है, मह इस बारे में है कि आप कितनी तीवरता महसूस कर सकते हैं। भक्ती का अर्थ है विलीन हो जाना। तो भक्ती का मार्ग विलीन हो जाने का मार्ग है। आप जो भी महसूस करते हैं, उसमें आप विलीन हो सकते हैं। उसके प्रती आपकी भक्ती होनी चाहिए। अब मान लीजिये आप में आपके बगल के व्यक्ति के लिए गहरा प्रेम है बहुत कम लोग किसी दूसरे के लिए खुद को दे देने में सक्षम होते हैं वे किसी और को खोज लेते हैं क्योंकि वे अपना खुद का जीवन चाहते हैं हाँ? तो इस तरह का प्रेम प्रसंग बहुत ज्यादा भलाई नहीं करेगा ये सिर्फ आपको उलजाएगा इसलिए आप एक गुरु या भगवान को चुनते हैं क्योंकि अगर आप उलजने के इच्छुक भी हों तो भी वे आपके साथ उलजने के इच्छुक नहीं है ये एक सुरक्षित प्रेम प्रसंग है क्योंकि अगर आप उलजने की कोशिश भी करते हैं तो भी वे आपके साथ नहीं उलजेंगे इसलिए गुरु या भगवान की और अपना ध्यान ले जाना बस यही है कि ये बहुत ही सुरक्षित प्रेम प्रसंग है आप अपनी पूर्ण तीवरता के साथ महसूस कर सकते हैं पर फिर भी वे इसे उलजने नहीं देंगे ठीक है वरना चाहे आप अपने कुटे से प्रेम करें या भगवान से ये अलग नहीं है ये आपकी भावनाओं की गहराई है जो महत्वपूर्ण है आप किस से प्रेम करते हैं ये मुद्दा बिल्कुल भी नहीं है अब आपकी भावना में जबरदस्ट तीवरता लाने के लिए आपको एक वस्तू की जरूरत है जिसकी और आप देख सके कुछ ऐसा जिसकी और आप खुद से उँची भावना में देखे सिर्फ तभी आप अपने आप में उस तरह की तीवरता ला सकते हैं उसी समय अगर ये बहुत उंचा हो जाता है तो कोई प्रेम नहीं करेगा सिर्फ श्रद्धा होगी तो आम तोर पर गुरू एक ऐसी भूमिका निभाता है जहां एक समय वो वहां उंचाई पर होता है दूसरे समय वो बस आपकी तरह होता है इसलिए आप हमेशा कन्फ्यूज रहते हैं आप समझ नहीं पाते कि उनको मनुश्य माने या भगवान तो ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन है क्योंकि अब आप उसे एक इनसान के रूप में प्यार कर सकते हैं पर उसी समय उसे उपर रख कर उसकी ओर देख सकते हैं तो वास्तव में इसमें कोई संघर्ष नहीं है अगर आप इस तरह महसूस करते हैं तो ये अच्छा है क्योंकि अच्छा कर देख सकते हैं क्योंकि अच्छा आप नहीं हो नहीं है झाल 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 झाल